हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की इस क्लास में आपका फिर से स्वागत करते हैं। तो इस क्लास के अंदर जो स्टूडेंट्स हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे potential energy of an electric dipole in uniform electric field. तो पिछली क्लास में हमने पढ़ चुके हैं स्टूडेंट्स, अगर आपने पिछला लेक्चर्स नहीं देखा है तो कृपया करके वो लेक्चर देख लीजिए, क्योंकि उसी के ऊपर बेस्ड हम इलेक्ट्रिक dipole की पोटेंशियल एनर्जी हम कैलकुलेट करेंगे अब, ठीक है ना। तो इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी और कुछ प्रॉब्लम्स इसके ऊपर हम सोल्व करेंगे। जैसे हमने कहा कि हमने कल एक यूनिफॉर्म electric field के अंदर स्टूडेंट्स, यूनिफॉर्म electric field मतलब उसकी रिप्रेजेंटेशन क्या सी होती है, parallel electric field lines, parallel electric field lines होनी चाहिए, बिल्कुल पैरेलल, और इनके बीच का जो गैप है स्टूडेंट्स वो सेम होना चाहिए। सेम का मतलब इक्वी डिस्टेंस होनी चाहिए और साथ साथ में ये पैरेलल होने चाहिए। ये रिप्रेजेंटेशन है एक यूनिफॉर्म electric field का स्टूडेंट्स। तो ये एक यूनिफॉर्म electric field रीजन है, मतलब यहाँ पर जो electric field की वैल्यू होगी वही यहाँ पर होगी, वही यहाँ पर होगी, वही अलग हर एक पॉइंट पर electric field की वैल्यू सेम होगी। क्लियर। तो यहाँ की electric field intensity हम मान लेते हैं स्टूडेंट्स ई है, ठीक। तो अब पोटेंशियल एनर्जी निकालनी इलेक्ट्रिक dipole की in uniform electric field. Okay, तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं students, consider an electric dipole, consider an electric dipole of electric dipole moment is equal to Q into two A. तो एक इलेक्ट्रिक dipole हम ले लेते हैं और उसका dipole moment Q into two A है स्टूडेंट्स, मींस, और उसको एक यूनिफॉर्म electric field में रखा हुआ है ऐसे at any instant of time. तो मैं आपको ये बता रहा हूं कि आपका जो एक इलेक्ट्रिक dipole है ए बी, ये आपका कोई पॉजिटिव चार्ज है और ये नेगेटिव चार्ज है, separated by distance two A, ये टू ए स्टूडेंट्स, और negative charge to positive charge electric dipole moment की डायरेक्शन होती है स्टूडेंट्स। ये कोई आपका एक इलेक्ट्रिक dipole है जिसका dipole मोमेंट कितना है, क्यू इंटू टू ए, और ये dipole electric field के साथ एक एंगल बनाया हुआ है स्टूडेंट्स हमारे पास में। ये electric field की डायरेक्शन कुछ ऐसे है, this is the centre of electric dipole, centre of electric dipole. मान लेता हूं dipole moment electric field के साथ स्टूडेंट्स थीटा एंगल बनाए हुआ है। तो रियलिटी में इस इलेक्ट्रिक dipole के ऊपर अब एक टॉर्क लग रहा है, क्या लग रहा है, टॉर्क लग रहा है। तो हम यहां पर लिखेंगे स्टूडेंट्स कि torque acting on dipole, dipole पे टॉर्क लग रहा है, वो कितना स्टूडेंट्स, dipole पे कितना लग रहा है, that is torque tau is equal to P E sine theta, P E sine theta. ये हम पढ़ चुके हैं स्टूडेंट। टॉर्क क्यों? क्योंकि आपका पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, इसके ऊपर तो electric field की डायरेक्शन में एक फोर्स लग रहा है, और ये वाला जो चार्ज पार्टिकल है इसके ऊपर electric field के अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स लग रहा है Q into E. Negative sign तो यही बता रहा है कि फोर्स की डायरेक्शन और electric field की डायरेक्शन अपोजिट है। अगर यहाँ पर देखें ये जो आपका पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है जो बी पॉइंट पर पॉजिटिव चार्ज है, इसके ऊपर electric field की डायरेक्शन में एक फोर्स लग रहा है स्टूडेंट्स, इधर लग रहा है। तो ये इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस है, हमने पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं। तो इसके ऊपर एक टॉर्क लगेगा, टॉर्क है P E sine theta, P is the dipole moment of the dipole, E is the electric field intensity and sine theta, theta is the angle between electric dipole and dipole moment and electric field. Clear? Torque लगा। तो रियलिटी में मान लो at an instant of time, यहां पर where theta is the angle, where theta is the angle between dipole moment and electric field intensity at an instant of time, at an instant of a time, मतलब एक किसी पार्टिकुलर समय पर मान लो आपका dipole मोमेंट है वो electric field के साथ में थीटा एंगल बनाए हुआ है। क्लियर? ओके। अब ये हमें क्या करना है, ये ऐसे तो रहेगा नहीं क्योंकि इसके ऊपर ऐसे इधर फोर्स लग रही है, इधर फोर्स लग रही है, तो रोटेट करेगा। अब हमने क्या कहा रहा, और मैंने आपको टॉर्क की डायरेक्शन भी बताई थी, along P cross E. P के अलोंग क्या कर लेते हैं, अपनी राइट हैंड की उंगली पॉइंटेड करो, ई की तरफ घुमाइए थीटा के अलोंग, ऐसे तो घूम नहीं सकती, तो मैंने बताया था कुछ ऐसे कर लीजिए। अब ई की तरफ आसानी से घुमा सकते हो। अंगूठा जो है टॉर्क की डायरेक्शन बताया, तो टॉर्क है स्टूडेंट्स इनवर्ड्स, टॉर्क है इनवर्ड्स। अब हमें क्या करना है, ये एक टॉर्क लग रहा है, हमें एक एक्सटर्नल टॉर्क लगाना स्टूडेंट्स, उस टॉर्क की वजह से, ताकि ये अब ये घूमना कैसे चाहता है, क्लॉकवाइज। कैसे? क्लॉकवाइज। इस टॉर्क की वजह से ये क्लॉकवाइज रोटेट करना चाहेगा। ठीक, मैं यहां पर लिख भी देता हूं। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए due to, due to torque P E sine theta, this dipole, this dipole is rotates in clockwise direction, clockwise direction. तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा स्टूडेंट्स, ऐसे क्लॉकवाइज गाड़ी चलती है ना ऐसे, अपोजिट में एंटी क्लॉकवाइज। तो मैं इस इनवर्ड डायरेक्शन में टॉर्क है तो आउट डायरेक्शन में टॉर्क लगाई स्टूडेंट्स, ताकि ये एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करे। तो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करवाने के लिए मेरे को कोई एक्सटर्नल टॉर्क लगाना पड़ेगा, और ठीक है ना, तो मैं कहता हूं ठीक, rotates the rotates the dipole, rotates the dipole in anti-clockwise direction, in anti-clockwise direction with external torque, with external torque, ठीक है ना, without, without any, without any angular acceleration, without any angular acceleration. मतलब क्या है, rate of change of angular velocity acceleration होता है। तो इसको इतना एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन टॉर्क लगा के इसको ऐसे रोटेट करवाना स्टूडेंट, ऐसे रोटेट कभी करवाना है कि ये dipole without any acceleration rotate करे। मतलब बिल्कुल ऐसे आप ऐसा सोच सकते हो, बिल्कुल स्लाइड धीरे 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 ऐसे आपको रोटेट करवाना है। अगर आप इसको रोटेट करवाते हो तो आपको एक्सटर्नल टॉर्क लगाना पड़ेगा, और वो टॉर्क जो है हमारे पास में, जो आपका एक्सटर्नल टॉर्क है स्टूडेंट्स, वो किसके बराबर हो जाएगा, ये टॉर्क जो हमारा पी ई साइन थीटा के बराबर। लगभग इतने ही टॉर्क से हम इसको रोटेट करवा सकते हैं, इतने ही टॉर्क से हम इसको रोटेट करवाएँगे। ज्यादा लगाएँगे तो इस, ये रोटेट करने लगेगा ना, एंगुलर एक्सेलरेशन आ जाएगा। उस टाइम पे एक एनर्जी और आ जाएगी हमारे पास में स्टूडेंट्स, वो काइनेटिक एनर्जी, और हम ऐसा नहीं चाहते कि हमें यहाँ पर कोई और एनर्जी मिले पोटेंशियल एनर्जी को छोड़ के, इसलिए हम इसको धीरे धीरे रोटेट करना चाहते हैं। ओके, तो ये टॉर्क लगाना पड़ेगा, P sine theta is approximately P sine theta के बराबर लगाना पड़ेगा, धीरे धीरे रोटेट करना। तो आपको यहां पर इसको रोटेट करवाना है तो एक्सटर्नल टॉर्क से, तो आपको कुछ यहां पर वर्क करना पड़ेगा स्टूडेंट्स, तो आपको यहां पर कुछ वर्क करना पड़ेगा। वीडियोस को पॉज कीजिए और इसको नोट करो स्टूडेंट्स, क्लियर है ना। अब उसके बाद देखते हैं आगे, उसके बाद देखते हैं आगे, देखिए ये था। अब उसके बाद में हम थोड़ा सा इसको पहले थोड़ा सा रोटेट करवाते हैं। क्या करवाते हैं, थोड़ा सा rotate with very small angle, with very small angle. देखिए हम इसको रोटेट करवाते हैं विद वेरी स्मॉल एंगल, थोड़ा सा रोटेट करवाया एक्सटर्नल टॉर्क, ये थोड़ा सा, ठीक, कितना इसको रोटेट करवाया एक्सटर्नल टॉर्क लगा के ऐसे, हम्म, ठीक, बिल्कुल स्मॉल, थोड़ा सा, थोड़ा सा, मतलब देखो ऐसे ये आपका इलेक्ट्रिक dipole ये भी था, तो इसको थोड़ा सा रोटेट करवाया, मतलब अब इसकी पोजीशन दो है वो हो जाएगी ए डैश बी डैश। हमने इसको थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा डी थीटा एंगल रोटेट करवाया, तो आपको कुछ वर्क करना पड़ेगा, वो वर्क कितना हो गया होगा वो हमें कैलकुलेट करना। Small amount of, small amount of work done to rotate, to rotate the dipole, to rotate the dipole by angle theta, by angle d theta. तो थोड़ा सा वर्क डन करना पड़ेगा आपको, मान लेते हैं वो work done students D W, कितना मान लेते हैं, डी डब्ल्यू मान लेते हैं, ओके डी डब्ल्यू। तो वर्क डन होता क्या है यहां पर, that is आपको पता है वर्क डन का फॉर्मूला जैसे आपने पढ़ा हुआ है F vector dot S vector, यानी कि वर्क डन का फॉर्मूला आपने पढ़ा हुआ है F S cos theta, F S cos theta, okay. तो यहां पर वर्क डन जो हो जाएगा हमारे पास में स्टूडेंट्स वो हो जाए फोर्स, फोर्स की जगह ले लेता है टॉर्क, डिस्प्लेसमेंट की जगह ले लेगा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, और यहां पर ठीक, अब small amount of work done to rotate the dipole by an angle theta, तो theta angle d theta angle से रोटेट करवाना तो हमें स्मॉल वर्क डन करना पड़ेगा। वो डी डब्ल्यू मान लिया स्टूडेंट्स, तो डी डब्ल्यू आपने माना है तो डी डब्ल्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, that is torque into angular displacement, torque into angular displacement. तो D W is equal torque, और आपने जो एक्सटर्नल टॉर्क लगाया वो किसके इक्वल लगाया है, approximate P E sine theta into d theta, into d theta. तो ये थोड़ा सा आपने वर्क डन किया है स्टूडेंट्स, थोड़ा सा रोटेट करवाने में, बट हमने तो कहां से कहां रोटेट करवाया। मान लो इनिशियली ये थीटा एंगल किसी पार्टिकुलर समय पर था, मान लो ये जब इनिशियली कितना था, थीटा वन एंगल पे था, और इसको थीटा टू एंगल तक रोटेट हम करवाना चाहते हैं, तो हम लिखेंगे यहां पर, हम वर्क डन कैलकुलेट करेंगे students, work done to rotate the dipole, the dipole from angle theta one to theta two, मतलब इसको थीटा किसी इनिशियल एंगल थीटा वन से थीटा टू इसको रोटेट करवाना चाहते हैं, तो आपको कुछ वर्क डन करना पड़ेगा स्टूडेंट्स। तो वर्क डन कितना करना पड़ेगा, तो थोड़ा सा रोटेट आपने करवाया डी थीटा, तो आपने वर्क डन किया है भाई, वो आया है P sine theta into d theta. और टोटल वर्क डन के लिए क्या करते हो आप, integration on both sides, integration on both sides. अब इंटीग्रेट कहां से कहां करोगे, कहां से कहां, हमने थोड़ा सा डी थीटा घुमाया, अरे डी डब्ल्यू निकाला, फिर डी थीटा थोड़ा अरे वर्क डन निकाला, थोड़ा थोड़ा वर्क डन हम कैलकुलेट कर रहे हैं स्टूडेंट्स। फिर हमने टोटल वर्क डन चाहिए तो हमें क्या कर देंगे, ऐड, ऐड मीन्स इंटीग्रेट कर देंगे इसको कहां से कहां, theta one to theta two, theta one to theta two, इसको इंटीग्रेट कर दिया। ओके अच्छी बात, इंटीग्रेट कर दिया। तो देखिए डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन हो जाएगा, डब्ल्यू जो कांस्टेंट वैल्यू है स्टूडेंट्स वो ले लेते हैं बाहर, पी dipole मोमेंट वो चेंज होने वाला नहीं, कांस्टेंट बाहर, ई कांस्टेंट वैल्यू बाहर, इंटीग्रेशन जो बचा हमारे पास में वो बचा साइन थीटा का with respect to theta, limit है फ्रॉम थीटा वन से थीटा टू, तो आपने जो वर्क डन किया है स्टूडेंट्स वो आ जाएगा पीई, और कोस थीटा का इंटीग्रेशन होता है माइनस का साइन थीटा, माइनस का साइन थीटा, ठीक, कॉस का माइनस साइन थीटा कितना, माइनस कॉस थीटा। इस बहम में मत रहना क्योंकि साइन थीटा का इंटीग्रेशन माइनस कॉस थीटा होता है, साइन थीटा का डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन कॉस थीटा होता है, but integration minus cos theta होता है, माइनस कॉस थीटा। और जो लिमिट है स्टूडेंट्स वो है from theta one to theta two. तो जो आपने वर्क डन कैलकुलेट किया, माइनस साइन को चाहो तो आप बाहर ले सकते हो, माइनस का पी ई, अंदर बचा कोस थीटा, तो अपर लिमिट पुट करते हैं, थीटा की वैल्यू थीटा टू पुट कर देते हैं, माइनस लोअर लिमिट पुट करते हैं तो ये आ जाएगा कॉस थीटा वन। तो आपको ये वर्क डन करना पड़ा। ये क्वेश्चन यहां से भी बन सकते हैं आपको कि आप ये बताइए अभी तो और बाकी हमारी एनर्जी निकालनी है, मैंने इसको वहां से इतने एंगल से इतना एंगल रोटेट करवा दी तो आपको कितना वर्क डन करना पड़ेगा कैलकुलेट कीजिए, तो इस फॉर्मूले से कैलकुलेट कर सकते हैं। बाद में देखते हैं वर्क डन का फॉर्मूला हमें याद भी रखना स्टूडेंट्स, ठीक। बट ये जो वर्क डन है, ये जो वर्क डन होता है students, this work done, this work done converts into, converts into potential energy. यही आपका जो वर्क डन है वो पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट होगा। देयरफॉर पोटेंशियल एनर्जी या therefore U is equal to minus P E into cos theta two minus cos theta one. Clear? Okay, ये एनर्जी। बट एक बात बताइए, हमें इसको रियलिटी में जब हमारा dipole कहां से कहां रोटेट करवाया, जब थीटा वन पे था इनिशियली, थीटा टू तक रोटेट करवाया, तो थीटा वन से थीटा टू तक वर्क किया हमने। बट रियलिटी में जब थीटा वन पर dipole था तो क्या उसके पास कोई एनर्जी नहीं थी? एनर्जी थी स्टूडेंट्स। जब थीटा टू पर आ गए तो एनर्जी है स्टूडेंट, उसके अंदर है। तो ये क्या सी एनर्जी है? थीटा वन पे जो एनर्जी थी वो भी इसमें ऐड है क्या? नो। हमने थीटा वन से थीटा टू तक रोटेट किया है, तो वर्क डन तो थीटा वन से थीटा टू तक रोटेट करवाने के लिए यूज किया है। तो ये वर्क डन उस पोटेंशियल एनर्जी का डिफरेंस है जो थीटा टू पे था और थीटा वन पे थी। ओके, तो this is the change in potential energy, change in potential. But potential energy का चेंज भी तो होता तो पोटेंशियल एनर्जी है भाई, वो पोटेंशियल एनर्जी इसलिए मैंने लिखा है यहाँ पर। ओके, आप इसको ये, ये चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी होती है। ये बात, ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट याद होना चाहिए स्टूडेंट्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। फिर यहाँ पर हम कुछ कंक्लूजन्स करेंगे, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। वीडियोस को पॉज कीजिए और नोट कीजिए स्टूडेंट्स। ओके ओके, ओके, आशा करता हूं कि आप घर पर बैठ के अच्छी तरीके से तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है ना। और जिसने तैयारी करनी स्टार्ट नहीं की है स्टूडेंट्स, तो वो प्लीज़ अपने घर पर बैठ के तैयारी स्टार्ट कर दें। ओके, तुम अगर सामने आ भी जाया करो, ना जमी है कि हम आपसे पर्दा करें। चलो, तो हमने एक बात स्टूडेंट्स सॉल्व कर ली है कि आपको जो वर्क डन करना पड़ता है, जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट होता है स्टूडेंट्स, वो आज का आपके पास minus P E into cos theta two minus cos theta one, मतलब थीटा वन से थीटा टू एंगल तक आपको रोटेट करवाना dipole, तो आपको इतना वर्क डन करना पड़ेगा और वो पोटेंशियल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा स्टूडेंट्स। ओके, देखिए मैं आपको बताता हूँ, मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी मतलब पोटेंशियल एनर्जी जब आप थीटा टू एंगल पे थे माइनस पोटेंशियल एनर्जी, आप ये यहां पर लिख सकते हो U F minus U I. U I मतलब थीटा वन पर जब dipole था तो उस टाइम पर आपके पास कितनी एनर्जी थी dipole के पास, और यू एफ का मतलब वो फाइनल एनर्जी जब थीटा टू एंगल पर चला गया dipole. Okay, is equal to this value minus P E cos theta two minus minus plus P E cos theta one. तो समझ चुके होगे आपके पास में ये यू एफ है स्टूडेंट और ये यू आई है, ये यू आई। यहां पर स्पेशल केस कर लेते हैं, स्पेशल केस ऐसा कर लेता हूं मैं, अगर आपके पास में students theta one is equal to अगर 90 डिग्री था and theta two is equal to at any angle theta है मान लो, तो U F minus U I, अगर थीटा वन नाइंटी डिग्री है तो कोस 90 वैल्यू जीरो हो जाती है स्टूडेंट्स, और ये एनर्जी आपकी जीरो हो जाएगी, is equal to minus का P E cos theta two की वैल्यू थीटा, तो यू एफ यानी कि पोटेंशियल एनर्जी is minus का P E cos theta. Most important formula. अगर आपका dipole इनिशियली, आपका dipole अगर इनिशियली electric field के साथ 90 डिग्री एंगल पर था और फिर उसको आप, अ, रोटेट करवाते हैं किसी भी एंगल थीटा पे, तो आपका वर्क डन इस एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, इस एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर? ठीक, क्लियर है ना? ओके, ये था हमारे पास।
समझ में आई बात? ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म थी। हाँ, हमें पता है कि आपकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो थीटा 90 डिग्री पे जीरो हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? जीरो। जैसे मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं स्टूडेंट्स, मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, ठीक, तो आपको कितना वर्क डन करना पड़ेगा कि आपको आपका dipole रोटेट करवाना है, आपको dipole जो है आपका वो रोटेट करवाना है from stable equilibrium, stable to unstable equilibrium, तो आपको कितना वर्क डन करना पड़ेगा? मैंने बताया था स्टेबल का मतलब theta is equal to zero and unstable का मतलब theta is equal to 180 degree students. मतलब आपको dipole को रोटेट करवाना है जीरो डिग्री से 180 डिग्री, ठीक है ना। मतलब ऐसा सोचो आप, ये electric field है हमारे पास में और इसके अंदर dipole मोमेंट ऐसे था, dipole ऐसे रखा था, थीटा is zero, फिर इसको आपको ऐसे रोटेट करवाना है स्टूडेंट्स, एक्सटर्नल टॉर्क लगाने के लिए, एक्सटर्नल टॉर्क लगा के जाके थीटा टू वन एटी हो जाए, electric field और इसके बीच का एंगल ये हो जाए। तो हमें, हमारे लिए थीटा वन कितना हो गया, जीरो, थीटा टू ये हो गया। तो कितना वर्क डन करना पड़ेगा, फॉर्मूला यूज कर लेते हैं, minus P E cos theta two minus cos theta one. तो आपने जो वर्क डन किया वो कितना किया, माइनस का P E cos theta two मतलब one eighty minus cos zero. तो आपने जो वर्क डन किया माइनस का पी ई कॉस वन एटी वैल्यू होती है students minus one minus cos zero one होता है, minus two minus minus plus हो जाएगा। तो आपने वर्क डन जो किया minus two P E, minus two P E, ये वर्क डन हमने किया। वो आपसे ये भी कह सकता था कि अनस्टेबल से स्टेबल में रोटेट करवाना आपको, तो कितना वर्क डन, तो उस टाइम पे थीटा वन तो वन एटी और थीटा टू जीरो हो जाता। क्लियर? ओके, सही बात। तो आप ये बताइए जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी जो स्टोर होगी dipole में वो कितनी होगी? एज we दोनों है, this work done is equal to change in potential energy. तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो गई, two P E, two P E. मतलब जब थीटा वन जीरो डिग्री था तो एनर्जी कितनी थी, इनिशियल एनर्जी, इनिशियल एनर्जी हमारे पास में थी माइनस का P E cos zero, cos zero one यानी कि माइनस पी ई। और जब फाइनल एनर्जी कितनी होगी आपके पास में, तो फाइनल एनर्जी होगी हमारे पास में माइनस का P E cos one eighty, cos one eighty minus one, तो that is P E. तो चेंज कितना एनर्जी में, मतलब final energy minus initial energy, final this this, तो एनर्जी के अंदर टू पी ई, ये एनर्जी का चेंज आया, दिस ये एनर्जी का चेंज आएगा, टू पी मैग्नीट्यूड, ये एनर्जी का चेंज आएगा स्टूडेंट्स। I hope कि आपको समझ में आया होगा।
तो कितना एनर्जी के चेंज, एनर्जी के अंदर चेंज आया, हमें मैग्नीट्यूड से मतलब स्टूडेंट्स मैग्नीट्यूड, हमें मैग्नीट्यूड चाहिए इसका, चेंज कितना आया पोटेंशियल एनर्जी के अंदर, तो वो आया है two P E, two P E कितना है, टू पी ई, क्लियर है ना। और हम यहाँ पर दुनिया जान के क्वेश्चन बना सकते हैं स्टूडेंट्स। तो देखिए ये बनाइए, तुम अगर सामने आ भी जाया करो। अगर मैं आपसे कहूंगा कि हमारा एक इलेक्ट्रिक dipole है स्टूडेंट्स और उसका dipole मोमेंट आपको दे दिया जाता है, एग्जाम्पल ये हमारे पास में कि आपको एक इलेक्ट्रिक dipole है, उसका dipole मोमेंट आपको दे देगा, मान लो कुछ भी दे देगा, electric field ई में रखा हुआ है, उसको रोटेट करवाया जाता है theta one is equal to sixty degree to theta two is equal to one twenty, तो आपको कितना वर्क डन करना पड़ेगा, आपको कितना वर्क डन करना पड़ेगा, तो work done is equal to students minus का P E cos theta two minus cos theta one, तो minus P E cos theta two, theta two is one twenty minus cos sixty, cos one twenty value होती है माइनस वन बाई टू, क्योंकि इसको लिखा जा सकता है student cos one eighty minus sixty degree, cos one eighty minus theta होता है माइनस का cos sixty, cos sixty one by two होता है, that is minus one by two, minus one by two minus one by two कितना हो जाएगा माइनस वन, मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा पी ई, कितना आ जाएगा पी ई, तो ये वर्क डन आपको करना पड़ेगा। क्लियर? ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है ना? आई होप कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, that is potential energy stored in electric dipole in uniform electric field. Till clear? तो फील्ड।